मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम स्टीरियो आइसोमेरिज्म के बारे में स्टडी करेंगे। पिछले लेक्चर में हमने आइसोमर्स ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म के बारे में स्टडी की थी। स्टीरियो आइसोमर कहते किसे हैं, कितने टाइप के होते हैं? तो स्टीरियो आइसोमर जो है ये क्या होता है कि संकुल यौगिकों में जो केंद्रीय धातु आयन होता है उस केंद्रीय धातु आयन के चारों ओर लिगेंड की जो स्पेशियल अरेंजमेंट होता है या स्पेस अरेंजमेंट होता है उसमें परिवर्तन से उत्पन्न समावयवता को अपन क्या कहते हैं, त्रिविम समावयवता या फिर स्टीरियो आइसोमेरिज्म कहते हैं और इन कंपाउंड्स को स्टीरियो आइसोमर्स कहते हैं। तो isomers that have the same bonds, यानी उनके बंध तो क्या हो, समान हो, लेकिन स्पेटियल अरेंजमेंट या फिर आकाशीय जो व्यवस्था होती है, स्पेस अरेंजमेंट, वो क्या होता है, डिफरेंट होता है, उसे अपन स्टीरियो आइसोमर्स कहते हैं और इस गुण को अपन क्या कहते हैं, स्टीरियो आइसोमेरिज्म कहते हैं। और स्टीरियो आइसोमेरिज्म होती है वह दो प्रकार की होती है, एक होती है ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म या फिर ज्योमेट्रिकल आइसोमर और दूसरी होती है ऑप्टिकल आइसोमर। फर्स्ट अपन लेते हैं ज्योमेट्रिकल आइसोमर। तो ज्योमेट्रिकल आइसोमर जो है वो क्या होता है कि लिगेंड का जो स्पे-, डिफरेंट स्पेटियल अरेंजमेंट होता है उसकी वजह से इसके डिफरेंट केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है और केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंट होने से उनके colours, melting point, polarities, solubilities और रिएक्टिविटीज़ भी क्या होती है, डिफरेंट होती है। तो इस प्रकार की समावयता में यानी ज्योमेट्रिकल आइसोमर में क्या होता है कि इस समावयता में केंद्रीय धातु आयन के साथ लिगेंड की भिन्न-भिन्न प्रकार की ज्यामितीय व्यवस्था होने के कारण उत्पन्न होती है, यानी उनकी क्या होती है, ज्योमेट्रिकल जो अरेंजमेंट होता है वह डिफरेंट होता है। यानी कि जिन ज्यामितीय समावयों में समान लिगेंड एक ही पक्ष में या सेम साइड होते हैं उसको अपन क्या कहते हैं, सिस आइसोमर, और जिनमें समान लिगेंड ऑपोजिट साइड में होते हैं उसको अपन ट्रांस लिगेंड कहते हैं या सॉरी ट्रांस समावयव कहते हैं। तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म क्या होती है कि इसके अंदर यानी केंद्रीय धातु आयन से जो लिगेंड जुड़े रहते हैं उन लिगेंड की भिन्न-भिन्न प्रकार की ज्यामितीय व्यवस्था के होने के कारण यह उत्पन्न होती है। और इसकी वजह से अगर सेम लिगेंड सेम साइड है तो उसको सिस कहते हैं और अगर सेम लिगेंड अपोजिट साइड में है तो उसको ट्रांस आइसोमर कहते हैं। और कोऑर्डिनेशन नंबर चार और छः वाले संकुल इस प्रकार की आइसोमेरिज्म दर्शाते हैं। तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म की वजह से क्या होता है कि उस कंपाउंड के केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ डिफरेंट होती है तथा उसके कलर, मेल्टिंग पॉइंट, पोलरिटीज़ और सोल्युबिलिटीज़ और रिएक्टिविटीज़ भी डिफरेंट होती है।
तो फर्स्ट अपन लेते हैं कि जैसे अपन ने लिया कोई एग्जाम्पल लिया, फॉर एग्जाम्पल अपन ने ले लिया P T N S three का whole twice C L two यानी di amine dichloro platinum second. ये अपन ने कोई कोऑर्डिनेशन कंपाउंड लिया। अब अपने को पता है कि इसमें सेंट्रल मेटल से प्लेटिनम से दो प्रकार के लिगेंड जुड़े हुए हैं, एक है एन एस थ्री और दूसरा है सी एल यानी एमीन और क्लोराइड। तो इसमें अपने को पता है कि अगर दोनों लिगेंड सेम साइड है, जैसे N S three N S three दोनों इधर है, सी एल सी एल दोनों है, तो अगर दोनों सेम साइड है तो उसको तो अपन क्या कहते थे, सिस आइसोमर। और दोनों अगर अपोजिट साइड है, जैसे एन एस थ्री ये हो गया, दूसरा एन एस थ्री ये हो गया, सी एल ये हो गया, दूसरा सी एल ये हो गया, तो एक दूसरे से अपोजिट साइड है तो उसको अपन क्या कहते हैं, ट्रांस आइसोमर कहते हैं। तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म क्या होता है, सिस और ट्रांस आइसोमर बनते हैं। तो कोऑर्डिनेशन नंबर चार के लिए अगर अपन देख रहे हैं तो कोऑर्डिनेशन नंबर चार में क्या होते हैं, संकुलों में या तो फिर टेट्राहेड्रल होता है या फिर स्क्वायर प्लेनर, दो प्रकार की ज्योमेट्री होती है। तो टेट्राहेड्रल संकुलों में क्या होते हैं, सभी जो लिगेंड होते हैं वह एक दूसरे से क्या होते हैं, सिस पोजीशन पर होते हैं। तो जिससे क्या होता है कि जो टेट्राहेड्रल कंपाउंड्स होते हैं या कॉम्प्लेक्स जो होते हैं वह ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म नहीं दर्शाते। कहने का मतलब ये है कि जो टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स होते हैं उनमें क्या होते हैं, सारे के सारे जो लिगेंड होते हैं वो क्या होते हैं कि सिस पोजीशन पे होते हैं। सिस पोजीशन पे होने से उनमें क्या होती है, ज्यामितीय समावयवता प्रदर्शित नहीं करते वो, और केवल स्क्वायर प्लेनर जो ज्योमेट्री रखते हैं वह स्क्वायर प्लेनर वाले कॉम्प्लेक्स ही ज्यामितीय समावयवता देते हैं। तो कोऑर्डिनेशन नंबर चार वाले संकुलों में केवल स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स ही क्या दर्शाते हैं, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म दर्शाते हैं। अब इसमें अपन फर्स्ट ले रहे हैं कि M A two B two प्रकार का कोई कंपाउंड हो, यानी दो प्रकार के लिगेंड जुड़े हुए हो, मोनोडेंटेड है दोनों, दो प्रकार के लिगेंड जुड़े हुए हो, जैसे ए टू बी टू, यानी कि एक ए और बी प्रकार के लिगेंड जुड़े हुए हैं। तो अगर दोनों ए ए सेम साइड है तो उसको अपन क्या कह देंगे, सिस आइसोमर, और दोनों एक दूसरे से अपोजिट साइड है तो उसको अपन क्या कह देते हैं, ट्रांस आइसोमर कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल नीचे अपन ने दे रखा है di amine dichloro platinum second का कॉम्प्लेक्स। अब इसमें पता है अपने को अगर दोनों C L C L opposite direction में तो वो क्या हो जाएगा, trans di amine dichloro platinum second, और अगर सिस दोनों सेम साइड है तो वह क्या हो जाएगा, cis di amine dichloro platinum second. तो इस प्रकार से इनका नोमेनक्लेचर होता है, यानी कि सिस और ट्रांस पहले लग, लगेगा, यानी प्रेफिक्स लिखना पड़ेगा अपने को।
तो इस प्रकार के अगर कोई अपने पास कॉम्प्लेक्स है जिनमें दो प्रकार के लिगेंड है तो वह दो समावयवी देता है, एक सिस और दूसरा ट्रांस। नेक्स्ट अपन लेते हैं कि अगर अपने पास M A B C D प्रकार का कोई लिगेंड हो, यानी कि ऐसा लिगेंड जो क्या करता हो कि उसमें, या फिर अपन यूँ कह सकते हैं इस प्रकार का कोई लिगेंड हो जिसके अंदर चार भिन्न भिन्न हो, तो उसमें क्या हो जाएगा कि जैसे अपन ने ले लिया बाइडेंटेड लिगेंड, एम्बिडेंटेड लिगेंड ले लिया, तो इसमें क्या है कि एन एस थ्री और ओ यानी ग्लाइसिन है, तो ग्लाइसिन में क्या हो जाएगा, दोनों जुड़ेंगे। अगर दोनों में ओ ओ वाला समूह एक साइड है तो उसको सिस कह देंगे और अपोजिट साइड में है तो ट्रांस हो जाएगा। इसी प्रकार अगर अपन कॉम्प्लेक्स में ले लेते हैं कि दो लिगेंड एक प्रकार के और दो अलग प्रकार के, तो उनमें अगर दोनों सेम वाले पास पास में हैं तो वह सिस, और अगर अलग अलग अपोजिट साइड में है तो उसको अपन क्या कहते हैं, ट्रांस कहते हैं। नेक्स्ट अपना है कि जैसे अपन ने ले लिया कि चार अलग अलग प्रकार के लिगेंड उपस्थित हो, यानी M A B C D, तो इस प्रकार के वर्ग समतलीय संकर में क्या होता है, तीन प्रकार के समावयवी बनते हैं। यानी जैसे अपन ने चार लिगेंड है, इसमें प्लेटिनम से जुड़े हुए हैं सेंट्रल मेटल से, N S three, pyridine, bromine और क्लोरीन, तो चारों डिफरेंट लिगेंड है। तो इस प्रकार के संकुल में क्या होता है कि तीन आइसोमर बनते हैं। अब इसमें क्या होता है कि अपन किसी एक को फिक्स रखते हैं और उसके सापेक्ष उन तीनों में चेंज करते हैं। जैसे यहाँ पर अपन ने ब्रोमीन को फिक्स रख लिया और इस ब्रोमीन के सापेक्ष इन तीनों लिगेंड्स को चेंज करेंगे तो अपने को टोटल तीन प्रकार के आइसोमर बनते हैं। तो ये था अपना कि कोऑर्डिनेशन नंबर चार वाले कॉम्प्लेक्सेज में सिस और ट्रांस, यानी कि चार कोऑर्डिनेशन नंबर है तो उसमें सिस और ट्रांस आइसोमर्स का फॉर्मेशन होता है। और उसमें टेट्राहेड्रल जो कॉम्प्लेक्स होते हैं वह ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म नहीं दर्शाते, केवल प्लेनर, स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री रखने वाले कॉम्प्लेक्स ही ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म देते हैं। नेक्स्ट है कि अगर अपन छः कोऑर्डिनेशन नंबर वाला समूह लेते हैं, यानी संकुल कौन सा ले रहे हैं अपन, जिसके अंदर छः कोऑर्डिनेशन उपस्थित हो, यानी कि छः लिगेंड उपस्थित हो, तो इसमें क्या होता है कि अगर अपन जैसे अपन ने ले लिया first M A four B two, तो इसमें क्या है, दो प्रकार के लिगेंड है ए और बी। अगर अपन इसमें क्या पॉसिबिलिटी है कि अगर सेम लिगेंड पास पास स्थित है तो उसको तो अपन क्या कहते हैं सिस, और अपोजिट साइड है तो उसको क्या कहेंगे ट्रांस। तो जैसे सी एल सी एल है वो एक दूसरे की क्या है अपोजिट डायरेक्शन में, इसी प्रकार N S three N S three, तो ये तो क्या हो जाएगा अपना ट्रांस आइसोमर। इसी प्रकार दोनों सी एल अगर पास पास स्थित है तो ये क्या हो जाएगा अपना सिस आइसोमर। तो इसमें क्या होता है कि अगर दो प्रकार के लिगेंड ही उपस्थित है M A four X two तो इसमें क्या होता है कि दो ज्योमेट्रिकल आइसोमर का फॉर्मेशन होता है, एक सिस और दूसरा ट्रांस। नेक्स्ट अपन लेते हैं कि अगर दो प्रकार के लिगेंड है लेकिन एम ए थ्री एक प्रकार के लिगेंड तीन है और दूसरी प्रकार के भी तीन तीन उपस्थित हैं, यानी M A three B three. तो इस प्रकार के अष्टीय संकुलन, संकुल में भी क्या होता है, अगर समान लिगेंड पास पास है तो उसको अपन क्या कह देंगे, सिस, और अगर अपोजिट साइड में है तो उसको अपन क्या कह देंगे, ट्रांस। तो एक क्या हो जाएगा अपना सिस और दूसरा ट्रांस। अब इसमें क्या होता है कि इसको अपन क्या कहते हैं, फेक आइसोमर भी कहा जाता है और मर आइसोमर भी कहा जाता है, फेक और मर भी कहा जाता है सिस ट्रांस को, क्योंकि इसमें क्या होता है, एक फलक का निर्माण होता है। तो ये था हमारा ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, यानी कि इसके अंदर क्या होता है कि चार कोऑर्डिनेशन नंबर चार और छः वाले संकुल क्या दर्शाते हैं, ज्योमेट्रिकल आइसोमर, और कोऑर्डिनेशन चार में भी स्क्वायर प्लेनर वाले कॉम्प्लेक्स ही ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म देते हैं। नेक्स्ट अपन लेते हैं ऑप्टिकल आइसोमर्स या ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। ऑप्टिकल आइसोमरिज्म क्या होती है कि वह संकुल जिनमें क्या होता है, केंद्रीय धातु आयन किसी द्विदंतिक समूह युक्त, जैसे ऑक्जेलेटो, एथिलीन डाइएमीन या एथिलीन डाइएमीन, ग्लाइसिनेटो, तो ऐसे प्रकार के प्रकाशिक समावयवता दर्शाते हैं। इन संकुल यौगिकों में क्या होता है कि केंद्रीय धातु आयन के चारों ओर समूह और परमाणुओं का विन्यास एक दूसरे का क्या होता है, मिरर इमेज होता है या दर्पण प्रतिबिंब होता है। और ये क्या दर्शाते हैं, ऑप्टिकल एक्टिव यौगिक समतल ध्रुवित प्रकाश को क्या कर देते हैं, अपने पथ से क्या करते हैं, या तो दाईं तरफ या फिर बाईं तरफ उसको घुमा देते हैं, या फिर यानी दाईं तरफ जिसको अपन बोलते हैं दक्षिण ध्रुवण घूर्णक, और जो बाईं तरफ घुमाते हैं उसको कहते हैं वाम ध्रुवण घूर्णक। तो यानी कि इसमें क्या होता है कि इस प्रकाशिक समावयवता उनके द्वारा दर्शाई जाती है जिनके अंदर क्या होते हैं, केंद्रीय धातु आयन से क्या जुड़ा हुआ हो, बाइडेंटेड लिगेंड जुड़ा हुआ हो। और यह भी ऑप्टिकल एक्टिव वही होते हैं जो कि समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को या तो लेफ्ट साइड में या फिर राइट साइड में रोटेट करते हो, उनको अपन क्या कहते हैं, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म कहते हैं, और इसको अपन कहते हैं ऑप्टिकल आइसोमर्स। तो आइसोमर्स क्या होते हैं, that are not superimposable mirror image, यानी कि अगर ऑप्टिकल एक्टिव है तो अपनी मिरर इमेज पर क्या होते हैं, वो एक दूसरे से सुपर इम्पोज नहीं होते, उसको अपन क्या कहते हैं, एनेंसियोमर कहते हैं। और इनमें क्या होता है कि कायरेलिटी पाई जानी चाहिए, सेड टू बी कायरल।
नेक्स्ट है कि इनको अपन क्या कहते हैं, जो अपनी मिरर इमेज पर सुपर इम्पोज नहीं होते वो क्या कहलाते हैं, एनेंसियोमर्स कहलाते हैं। अगला है कि a substance is chiral if it does not have a plane of symmetry, यानी कि अगर सिस्टम कायरल है तो वह प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं रखना, नहीं रखता है। यदि सिस्टम किरेल है लेकिन वह प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं रखता हो, तो ये कंडीशंस है ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के लिए। यानी कि एक तो बाइडेंटेड लिगेंड यूज में लेते हैं, दूसरा कि उसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं होनी चाहिए किसी भी प्रकार की, तीसरा वह एक दूसरे की मिरर इमेज पर सुपर इम्पोज नहीं होने चाहिए। तो other stereo isomer called optical isomer और enantiomer are mirror image of each other, यानी एक दूसरे के मिरर इमेज होते हैं लेकिन मिरर इमेज एक दूसरे पर सुपर इम्पोज नहीं होती, तो वो क्या कहलाते हैं, ऑप्टिकल आइसोमर या एनेंसियोमर कहलाते हैं। अब हम देखते हैं कि जो कोऑर्डिनेशन नंबर जैसे अपन ने छः ले लिया, यानी कि छः प्रकार के कोऑर्डिनेशन छः के संकुलों में अपन ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म देखते हैं। तो सामान्यतः द्विदंतुक लिगेंड ही अष्टफलकीय संकुल प्रकाशिक समावयवता प्रदर्शित करते हैं। जैसे हमन, हमने लिया है tetra aqua dichloro cobalt third, यानी कि इसमें कोबाल्ट की प्लस थ्री ऑक्सीडेशन अवस्था है, तो कोबाल्ट थर्ड का कॉम्प्लेक्स लिया है। तो इसमें अपने को पता है कि चार तो एक्वा लिगेंड उपस्थित है अपने पास एच टू ओ, और दो क्या है, क्लोरो लिगेंड उपस्थित है। तो इसमें जब दोनों सेम लिगेंड पास पास स्थित है तो उसको अपन क्या कह देंगे, सिस, और अपोजिट साइड में है तो उसको अपन क्या कह देंगे, ट्रांस। तो ये तो हो गया इसका ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। लेकिन अगर अपन इसमें देखें कि कौन सा ऑप्टिकल एक्टिव होगा और कौन सा ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा, तो जब इसके अपन आइसोमर्स बनाते हैं तो इसमें क्या हो जाएगा कि जो सिस फॉर्म में होता है वह तो क्या दर्शाता है, प्लेन ऑफ सिमेट्री उपस्थित होती है इसके अंदर। तो प्लेन ऑफ सिमेट्री उपस्थित होने की वजह से ये क्या होता है, ऑप्टिकली इनएक्टिव, और इधर एच टू में भी क्या उपस्थित है, प्लेन ऑफ सिमेट्री, तो ये क्या हो जाएंगे, ऑप्टिकली इनएक्टिव होते हैं। हालांकि ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म दर्शाते हैं लेकिन ऑप्टिकली इनएक्टिव। नेक्स्ट अपन ने एग्जाम्पल लिया जैसे C O E N two C L two, ये भी अपन ने कौन सा लिया है, सिस, यानी सिस में क्या है कि दोनों एथिलीन डाइएमीन या दोनों क्लोरो समूह पास पास स्थित है। जब इसकी अपन देखते हैं, जैसे ये लिख लिया अपन ने सी ओ का, ई एन के दोनों समूह है और ये सी एल, जब इसमें अपन मिरर इमेज बना करके देखेंगे तो इसको इसके ऊपर रखेंगे तो ये एक दूसरे पर क्या है, सुपर इम्पोज नहीं होती, और सुपर इम्पोज नहीं हो रही इस वजह से क्या होता है कि जो सिस होता है वह ऑप्टिकली क्या है, एक्टिव होता है। यानी ये क्या होगा, एक दूसरे पर सुपर इम्पोज नहीं है, इसका मतलब ये क्या होता है, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म दर्शाता है, और यानी कि ये ऑप्टिकली एक्टिव होता है।
तो ये प्रकाशिक समावयवता दर्शाता है। लेकिन यदि इसी का अपन ट्रांसफॉर्म लेते हैं तो ट्रांसफॉर्म में क्या होती है कि प्लेन ऑफ सिमेट्री उपस्थित होती है। तो प्लेन ऑफ सिमेट्री की उपस्थिति की वजह से वो क्या होंगे, एक दूसरे के मिरर इमेज यानी कि सुपर इम्पोज होंगे, तो वह क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है। तो इस कॉम्प्लेक्स का सिस फॉर्म तो ऑप्टिकली एक्टिव है, लेकिन जो ट्रांस फॉर्म है वह क्या होती है, ऑप्टिकली इनएक्टिव होती है। नेक्स्ट है कि जो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेज होते हैं जिसके अंदर मोनोडेंटेड लिगेंड है, तो केवल मोनोडेंटेड लिगेंड उपस्थित हो। नेक्स्ट इसी प्रकार जैसे अपन ट्राइसोलेक्सो क्रोमियम का अपन ने कॉम्प्लेक्स लिया है, ट्राईऑक्सिलेटो क्रोमियम थर्ड का कॉम्प्लेक्स लिया अपन ने, तो इसमें क्या है कि ट्राईऑक्सिलेटो के अंदर क्या हो जाएगा, तीन लिगेंड उपस्थित है, बाइडेंटेड लिगेंड है, तो ये क्या होगा कि इसके साथ जैसे ही कॉम्प्लेक्स बनाएगा तो इसकी कॉम्प्लेक्स क्या होंगी, एक दूसरे के मिरर इमेज होंगी, यानी कि इसमें अपन कह सकते हैं कि ये क्या हो जाएगा, प्रकाशिक समावयवता देगा या नहीं देगा। तो इसमें क्या होगा, प्रकाशिक समावयवता ये प्रकट करता है, यानी कि ये क्या देता है, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म दर्शाता है, क्योंकि ये एक दूसरे पर क्या नहीं होते, सुपर इम्पोज नहीं होते, यानी कि सममित अगर द्विदंतुक लिगेंड उपस्थित है उसमें तो ये क्या दर्शाते हैं, प्रकाशिक समावयवता प्रकट करते हैं, क्योंकि इनकी जो मिरर इमेज होती है वह एक दूसरे पर सुपर इम्पोज नहीं होती। नेक्स्ट अपन ने ले लिया जैसे M A A two A two का, यानी एक अपन ने ले लिया द्विदंतुक लिगेंड और दूसरा ले लिया अपन ने ए टू मोनोडेंटेड लिगेंड। तो इस प्रकार के कॉम्प्लेक्स में जब अपन देखते हैं तो इसमें क्या हो जाएगा, जैसे अपन ने अभी एग्जाम्पल देखा था कि उसकी सिस फॉर्म तो क्या होती है, ऑप्टिकली एक्टिव, और ट्रांस फॉर्म उसकी क्या होती है, ऑप्टिकली इनएक्टिव। अगला टाइप है कि अगर अपन ने एम ए ए टू और ए बी प्रकार का ले लिया अपन ने, तो इसमें क्या होता है कि जैसे अपन देखेंगे कि बाइडेंटेड लिगेंड है तो ये क्या दर्शाएगा कि ये ऑप्टिकली एक्टिव होगा या नहीं होगा। तो इसमें अपन ने जैसे ई एन ई एन लिख लिया तो ये क्या हो जाएगा, ये भी ऑप्टिकली एक्टिव होता है। तो यानी कि इस प्रकार अपन देख सकते हैं कि कौन सा ऑप्टिकली एक्टिव होगा और कौन सा ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा। तो ये था अपना ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म।